हेलो दोस्तों, मैं LALITA DAHIYA, स्वागत है आपका StudyIQ IAS Hindi channel पे। दोस्तों बात करेंगे Nikshay -Mitra की। अभी हाल ही में ये काफ़ी चर्चा में है और इस Nikshay -Mitra क्या है, ये बेसिकली ये Nikshay -Mitra, इसकी पूरी डिटेल में चर्चा करने के साथ ये किस बेसिकली क्षेत्र से संबंधित है, नाम से ही आपको स्पष्ट हो रहा होगा। छह, छह का मतलब होता है टीबी, है ना, और नी का मतलब होता है एंड करना, यानी टीबी को खत्म करना, इससे संबंधित है ये। और एक टीबी के संदर्भ में ही एक बहुत महत्वपूर्ण योजना है nikshay poshan yojana, उसके बारे में भी हम आज की क्लास में जिक्र करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले Nikshay -Mitra क्या है, ये न्यूज में क्यों आया, अभी यदि समाचार में या चर्चा में क्यों है, बात करें तो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने कहा है कि जो nikshay 2.0 पोर्टल है, एक nikshay 2.0 पोर्टल बनाया गया है, इस पोर्टल के माध्यम से लगभग सैंतालीस हजार से अधिक Nikshay -Mitra और 8.8 लाख टीबी रोगियों को जोड़ा गया है। ये कैसे जुड़ते हैं Nikshay -Mitra, ये पोर्टल क्या है, है ना, ये Nikshay -Mitra कौन कौन हो सकते हैं, क्या आप और हम भी हो सकते हैं सरकारी प्रतिनिधि, मतलब कौन कौन इसमें शामिल होता है, बेसिकली ये हम पढ़ेंगे। तो ये बताया गया है कि भाई इस पोर्टल में लगभग इतने Nikshay -Mitra जुड़ सक-, जुड़ चुके हैं और इतने टीबी मरीज जुड़ चुके हैं। सरकार का लक्ष्य क्या है, सरकार के लक्ष्य की बात करें तो 2025 तक देश को टीबी मुक्त क-, बनाने के लिए हर संभव सरकार प्रयास कर रही है। तो लक्ष्य है 2025 तक टीबी मुक्त करना भारत को। Nikshay -Mitra क्या है दोस्तों, इस बात पे यदि हम दृष्टि डालें तो इस पहल की शुरुआत 2022 में राष्ट्रपति द्वारा की गई थी। पहल का उद्देश्य क्या है, भाई पहल तो कर दी 2022 में, लेकिन इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है टीबी के इलाज के, के अतिरिक्त नैदानिक, यानी जो भी दवाइयां और जो भी निदान में उपयुक्त होती हैं चीजें, नैदानिक पोषण और व्यावसायिक सहायता सुनिश्चित करना है, ठीक है। यानी जो भी टीबी मरीज होंगे उनकी पहचान की जाएगी तो उनको त्रिस्तरीय सहायता दी जाएगी। नैदानिक सहायता कोई Nikshay -Mitra दे सकता है, कोई Nikshay -Mitra पोषण सहायता दे सकता है, कोई व्यावसायिक सहायता दे सकता है, है ना। कोई टीबी मरीज है उसको या उसके परिवार को कुछ जो है फाइनेंशियल हेल्प कर सकता है या रोजगार में हेल्प कर सकता है, या फिर कोई तीनों में हेल्प कर सकता है। अभी हम डिटेल से समझेंगे, थोड़ा सब्र रखो। बात समझ में आई यहाँ तक? इसका उद्देश्य है इन तीन आधारों पे सहायता सुनिश्चित करना टीबी रोगियों को।
और रोगियों को ठीक होने में मदद करने के लिए अब इसमें कि कौन कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ध्यान रखना सरकार की तरफ से ना एक पोर्टल बनाया गया है जिसका नाम है निक्षय पोर्टल 2.0, ठीक है। आप भी आवेदन कर सकते हैं कि भाई आपके पास मान लो किसी व्यक्ति के पास पैसा है, धन है, वो कुछ चैरिटी करना चाहता है तो इस पोर्टल पे जाके रजिस्ट्रेशन करा सकता है। जिले वार उसमें सूची दी गई है कि भाई किस जिले में कितने मरीज हैं, वो उस जिले को चुन सकता है, मरीजों की संख्या को चुन सकता है। और तीनों जो प्रकार हैं, या तो वो नैदानिक सहायता दे सकता है, या पोषण सहायता, या व्यावसायिक सहायता, या तीनों भी दे सकता है आम आदमी, ठीक है। इसमें कौन कौन शामिल होंगे? इसमें निर्वाचित प्रतिनिधि हेल्प कर सकते हैं, कॉरपोरेट्स हेल्प कर सकते हैं, गैर सरकारी संगठन यानी जो एनजीओ होते हैं वो को दाताओं के रूप में आगे आने के लिए प्रोत्साहित करता है, यानी ये लोग दाताओं के तौर पे आगे आए और टीबी को जड़ से मिटाने में सरकार की सहायता करें, ठीक है। मोटे तौर पे इतना समझ लीजिए। Nikshay 2.0 पोर्टल के माध्यम से सैंतालीस हजार से अधिक Nikshay मित्र, यानी इतने Nikshay मित्र जुड़ चुके हैं इस पोर्टल के माध्यम से। सैंतालीस हजार Nikshay मित्र का मतलब क्या है कि वो लोग जो टीबी के निदान में लोगों की सहायता करेंगे अलग अलग माध्यम से, ठीक है। और ये मैं आपको बता चुकी हूँ कितने मरीज जुड़ चुके हैं। यह पहल तीन आयामी समर्थन सुनिश्चित करती है, जिसमें पोषण, भाई टीबी के इलाज के लिए एक सबसे महत्वपूर्ण आयाम होता है पोषण। यदि पोषण बेहतर नहीं होगा ना तो एक तो टीबी ठीक नहीं होगा, पहली बात। और दूसरी बात, यदि परिवार में पोषण बेहतर नहीं है और एक व्यक्ति को टीबी हो गया तो जो दूसरे व्यक्ति उस व्यक्ति से जुड़े हुए हैं वो भी सुभेद्य हो जाते हैं टीबी के लिए। तो पोषण को सुनिश्चित करना टीबी का जो चक्र है ना, जो कुचक्र है चलता रहता है, इसको रोकने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो एक तो पोषण पे बात की जाती है, दूसरा अतिरिक्त नैदानिक उपचार, भाई अतिरिक्त दवाइयाँ, अतिरिक्त जो तरीके हैं इससे निदान पाने के, तो ये। और तीसरा होता है व्यावसायिक समर्थन, जो मैंने अभी आपको बताया कि इन तीन आधारों पे बेसिकली समर्थन देते हैं ये Nikshay मित्र। इस कार्यक्रम के लिए यदि बात करें तो जो Nikshay मित्र हैं, दाता में कौन कौन शामिल हो सकते हैं, मतलब कौन कौन ये हेल्प कर सकते हैं? सहकारी समितियां, कॉरपोरेट्स, निर्वाचित प्रतिनिधि, व्यक्ति, यानी व्यक्तिगत स्तर पे भी हम Nikshay मित्र जुड़ के अपना योगदान दे सकते हैं, संस्थाएं, गैर सरकारी संगठन यानी एनजीओ, राजनीतिक दल और अन्य भागीदार शामिल हैं जो स्वास्थ्य सुविधाओं ब्लॉक को अपना कर यानी व्यक्तिगत दाता के लिए अपना कर समर्थन कर सकते हैं। यानी वो जिले ब्लॉक को शहरी वार्डों में बांटा गया है, जिलों में, राज्यों में, वो जहां हेल्प करना चाहे ना वहां पे कर सकते हैं। तो आप लोगों से पीटी में पूछा जा सकता है कि भाई Nikshay मित्र के तौर पे केवल सरकारी प्रतिनिधि शामिल हो सकते हैं या फिर केवल राजनीतिक दल ही शामिल हो सकते हैं। तो ध्यान रखना है ये काफी विस्तृत है, प्रत्येक व्यक्ति जो इस मुहिम में सरकार का साथ देना चाहे वो दे सकता है, उसमें फिर ये सभी शामिल हो जाएंगे, ठीक है। ये पॉइंट याद रखिएगा।
यदि हम Nikshay की बात करें तो मैंने शुरुआत में ही आपको बताया था, नी का मतलब होता है खत्म करना यानी एंड, और क्षय का मतलब होता है टीबी। राष्ट्रीय तपेदिक उन्मूलन कार्यक्रम यानी राष्ट्रीय टीबी जो उन्मूलन कार्यक्रम के तहत टीबी नियंत्रण के लिए वेब सक्षम रोगी प्रबंधन प्रणाली है ये बेसिकली। केंद्रीय, इसमें बेसिकली कई सारी संस्थाओं का योगदान है इस Nikshay को बनाने में। केंद्रीय टीबी डिवीजन, स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा सूचना विज्ञान केंद्र है एनआईसी, और भारत के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के देश कार्यालय यानी WHO का वो कार्यालय जो भारत में रह के काम करता है, है ना, वो इनके सहयोग से इसे विकसित और अनुरक्षित किया गया है। तो आप लोगों से यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि भाई ये जो Nikshay पोर्टल बनाया है इसमें किस किस का योगदान है, तो ध्यान रखना सीटीडी का, स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय का, एनआईसी का और जो WHO का जो देशीय कार्यालय है उसका, उनके सहयोग से इसको विकसित किया गया है, इसको अनुरक्षित किया गया है। बात समझ में आई क्या है Nikshay, क्या है Nikshay पोर्टल, क्या है Nikshay पोर्टल 2.0 में कौन कौन Nikshay मित्र बन सकते हैं और किन आधारों पे सहायता की जाएगी, तो तीन आधारों पे। ये सारी बातें क्लियर हुई। अब हम बात कर लेते हैं कि यदि हम स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं द्वारा Nikshay का अब सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों में देश भर में विभिन्न स्तरों पर स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं द्वारा Nikshay का उपयोग किया जाता है, यानी इसमें सार्वजनिक क्षेत्र भी शामिल है, निजी क्षेत्र भी शामिल है। और क्या क्या काम किया जाता है इनके द्वारा, वही मामले दर्ज करने हैं, जो टीबी के पेशेंट है उनकी पहचान करनी है, अलग अलग उनके परीक्षणों को कराना आसान बनाना है, रिकॉर्ड रखने हैं उनके, उपचार के पालन की निगरानी करनी है कि भाई ध्यान रखना टीबी का सबसे बड़ा खतरा क्या होता है ना, लगभग छः महीने का ट्रीटमेंट होता है, और यदि आपने दो महीने दवा लेके आपको ठीक फील हुआ और आपने बीच में ट्रीटमेंट छोड़ दिया, जो कि सबसे बड़ी समस्या देखी जाती है टीबी में, तो वो फिर से बीमारी आपकी दोबारा आएगी और काफी स्ट्रॉन्ग तरीके से आएगी। तो ऐसे में जरूरी होता है निगरानी करना कि आपका जो ट्रीटमेंट चल रहा है वो बे, बेसिकली बेहतर तरीके से फॉलो हो रहा है कि नहीं, है ना। तो ये सारे काम बेसिकली इनके करने होते हैं। प्रदाताओं के बीच मामले यह राष्ट्रीय टीबी निगरानी प्रणाली के रूप में भी कार्य करता है और भारत सरकार को विभिन्न निगरानी डेटा की रिपोर्ट प्रदान करने में भी सक्षम बनाता है। यानी इन इन आधारों पे काम करेगा, भाई पहचानेगा, जांच करवाएगा, रिकॉर्ड रखेगा, निगरानी करेगा, है ना। तो ये सारे काम करना भी इसका दायित्व होता है। अब Nikshay 2.0 पोर्टल टीबी रोगियों को उपचार के परिणामों में सुधार, सामुदायिक भागीदारी बढ़ाने, टीबी उन्मूलन के लिए भारत सरकार की प्रतिबद्धता को पूरा करने के लिए सीएसआर, सीएसआर क्या होता है, कॉर्पोरेटिव कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के अवसरों का लाभ उठाने के लिए अतिरिक्त रोगी सहायता प्रदान करता है। यानी जो बड़ी बड़ी कंपनियां, सीएसआर आपको कभी डिटेल से समझाऊंगी।
बेसिकली आप इतना मान लो कि जो बड़े उद्योग हैं, बड़ी कंपनियां हैं, वो अपने लाभ का कुछ परसेंट सामाजिक कार्यों में यानी सामाजिक कल्याण के कार्यों में इन्वेस्ट करें, ठीक है। उसके लिए बकायदा एक विधेयक आया था और बकायदा परसेंटेज डिसाइड किया गया है। लेकिन अभी इतना याद रखो कि ये सीएसआर के लिए भी काफ़ी बड़ा क्षेत्र है। बड़ी बड़ी कंपनियां सीएसआर के माध्यम से भी फाइनेंस कर सकती हैं टीबी उन्मूलन के कार्यक्रमों को, ठीक है। ये था भाई हमारा Nikshay मित्र क्या होते हैं, निक्षय पोर्टल क्या है, इस पोर्टल में कितने व्यक्ति शामिल हो गए हैं, कब शुरू हुआ था, कौन कौन से बेसिकली इसमें कार्य किए जाएंगे और कौन कौन व्यक्ति इसमें शामिल हो पाएंगे और निक्षय का मतलब क्या है, ये सारी चीजें पढ़ी। अब एक बार हम ये देख लेते हैं, टीबी के उन्मूलन के लिए ना 2018 में एक योजना चली थी जो काफी इंपॉर्टेंट है, nikshay poshan yojana। तो निक्षय का मतलब ही क्या है, वही खत्म करना, किसको, टीबी को। तो उसके संदर्भ में पोषण योजना 2018 में शुरू की थी। बेसिकली इस योजना के तहत प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के रूप में nikshay poshan yojana की शुरुआत की थी और इसके तहत 500 रुपए मिलते हैं प्रति माह। मान लो जो टीबी रोगी है ना, जिनकी पहचान होती है, उनको डीबीटी के जरिए प्रत्यक्ष लाभ डायरेक्ट बेनिफिशियल ट्रांसफर या प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के जरिए 500 रुपए प्रति माह देने की बात की गई थी, ताकि वो अपने पोषण को देख सके, पोषण का ख्याल रख सके। इसका उद्देश्य पोषण संबंधी जरूरतों के लिए प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के माध्यम से प्रति माह 500 रुपए की राशि प्रदान कर टीबी रोगी की सहायता करना था। इसकी स्थापना के बाद से तिहत्तर मिलियन अधिसूचित लाभ अभ्यर्थियों को लगभग इतने सौ करोड़ रुपए का भुगतान किया गया। याद रखने की जरूरत नहीं है, यानी बड़े स्तर पे सहायता की गई है टीबी रोगियों की इस योजना के माध्यम से। उनको प्रति माह पांच सौ रुपए दिए जाते हैं पोषण संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए। लेकिन हमें याद क्या रखना है, इसके प्रदर्शन को भी हम देख सकते हैं कि भाई क्या ये ये मेंस में काम आएगा बेसिकली, क्या इसने बेहतर काम किया है। मान लो टीबी उन्मूलन के ऊपर कोई क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि लक्ष्य है सरकार का और हेल्थ आपका एक अच्छा खासा टॉपिक है, है ना। तो सोशल बेसिकली आप फर्स्ट पेपर में भी हेल्थ को देखते हैं, सेकंड पेपर में सोशल इश्यूज में भी आप हेल्थ को देखते हैं, है ना। तो ध्यान रखिएगा। यदि भारत में टीबी रिपोर्ट 2022 के के अनुसार देखें तो 2021 में देश भर में एक मिलियन अधिसूचित मामलों में से केवल 62 परसेंट रोगियों को ही एक किश्त का ही भुगतान किया गया, यानी बासठ परसेंट लोगों को केवल एक किश्त का ही भुगतान किया गया है। और दिल्ली में देखें तो एक लाख लोगों पर टीबी के सर्वाधिक मामले हैं सात मामले हैं, वहां केवल दो परसेंट मरीजों को ही डीबीटी की एक ही किश्त प्राप्त हुई है। यानी इस योजना का क्रियान्वयन हम देखें तो काफी ज्यादा सफल हमको नहीं दिखता है, क्योंकि ये रिपोर्ट्स हैं कि भाई केवल बासठ परसेंट लोगों को एक ही किश्त प्राप्त हुई। और यदि हम पर्टिकुलर दिल्ली का मामला देखें, जहां पे एक लाख लोगों में लगभग आठ सौ लोग टीबी से ग्रसित हैं, वहां पे केवल दो परसेंट लोगों को ही एक ही किश्त प्राप्त हुई है इसकी। तो इसके पीछे ना कुछ खामियां हैं। क्या क्या चुनौतियां हैं? एक तो ना इस योजना में ना डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफर किया जा रहा है, तो डीबीटी के लिए बैंक खातों की जरूरत है, तो भाई होती है, तो भाई लोगों के बैंक खाते ही नहीं है, पहली चुनौती। इन खातों का अन्य दस्तावेजों जैसे अगर खाते हैं तो ये खाते आधार से या पैन कार्ड इत्यादि से जुड़े हुए नहीं हैं, दूसरी चुनौती। संचार की कमी है, लोगों को पता ही नहीं है कि भाई इस तरीके की भी कोई योजना है, क्योंकि योजना बनाने से काम नहीं चलेगा, योजना को प्रचार प्रसार करने से भी काम चलेगा, ताकि लोगों को पता तो रहे कि भाई हमारे लिए इस तरीके की योजना बनी हुई है, है ना। तो संचार की कमी है। सामाजिक कलंक के तौर पे टीबी को माना जाता है, लोग बताना ही नहीं पसंद करते, और ये भी एक बहुत बड़ी कमी होती है। मतलब टीबी को फैलने का सबसे बड़ा रीजन है, लोग बताते ही नहीं है कि मुझे टीबी है, क्योंकि लोग फिर ना तिरस्कार की दृष्टि से देखने लगते हैं। तो ऐसे में लोग जानबूझ के कई बार फायदा नहीं लेना चाहते इस तरीके की योजनाओं का। निरक्षरता है, लोगों को ज्ञान नहीं है, और बहुचरणीय अनुमोदन प्रक्रिया है, यानी जो फॉर्म वगैरह फिल करना पड़ता है या जो अनुमोदन करना पड़ता है उसका बहुचरणीय प्रक्रिया है। ये सब बाधाएं आ रही हैं इस Nikshay poshan yojana के समक्ष। इन बाधाओं को दूर करना जरूरी है, तब जाके हम इस योजना का बेहतर क्रियान्वयन संभव कर पाएंगे। ठीक है, अब यदि हम देखें टीबी की स्थिति देख लो भाई एक बार, क्या है सिचुएशन, बहुत विकराल सिचुएशन है। दो हज़ार बाईस के अनुसार दो हज़ार इक्कीस की अवधि में टीबी रोगियों की कुल संख्या उन्नीस लाख से अधिक थी और दो हज़ार बीस में यह संख्या सोलह लाख थी, यानी एक साल में सोलह लाख से संख्या बढ़ के कितनी हो गई, उन्नीस लाख। और वर्तमान डेटा देखोगे ना तो लगभग टू पॉइंट फाइव मिलियन यानी लगभग पच्चीस लाख के आसपास टीबी मरीज आपको भारत में देखने को मिलेंगे। ये एक बहुत बड़ा डेटा है, है ना, बहुत बड़ी संख्या है। तो ऐसे में, और हमारा लक्ष्य है दो हज़ार पच्चीस तक टीबी का पूरी तरीके से उन्मूलन करना। तो ऐसे में चुनौती ये होती है कि क्या-क्या प्रयास सरकार करे और लोग करें जिससे हम इस उद्देश्य को पूरा कर सकें, है ना। तो ध्यान रखिएगा ये डेटा है। यदि हम देखें कुपोषण, एड्स या डायबिटीज, मधुमेह, शराब, तंबाकू का धूम्रपान ऐसे कारक होते हैं जो टीबी से पीड़ित व्यक्ति को प्रभावित करते हैं। यदि कुपोषित है व्यक्ति, एड्स है, उसको डायबिटीज है, शराब पीता है, तंबाकू पीता है, तो वो टीबी से ज्यादा प्रताड़ित होने की संभावना रहती है। अब हम टीबी से निपटने हेतु कुछ पहलों का जिक्र करें। भारत में तो हमने देख लिया भाई Nikshay poshan yojana है, निक्षय पोर्टल टू पॉइंट जीरो है, Nikshay मित्र है।
और भी यदि हम वैश्विक प्रयासों की बात करें तो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने ग्लोबल फंड और स्टॉप टीबी पार्टनरशिप के साथ एक संयुक्त पहल शुरू की है। फाइंड मतलब ढूंढो, ट्रीट करो, ऑल एंड टीबी, ठीक है। तो ये एक वैश्विक पहल है। इसके साथ ही विश्व स्वास्थ्य संगठन भी ग्लोबल ट्यूबरक्यूलोसिस रिपोर्ट यानी ग्लोबल टीबी रिपोर्ट जारी करता है समय समय पे। यदि भारत के प्रयासों की बात करें तो भारत के प्रयासों में एक तो ये हमने Nikshay देख लिया, इसके साथ ही टीबी रोग उन्मूलन हेतु राष्ट्रीय रणनीतिक योजना है। ध्यान रखना, राष्ट्रीय रणनीतिक योजना है 2017 से 2025। साथ ही Nikshay पारिस्थितिकी तंत्र है, राष्ट्रीय टीबी सूचना प्रणाली है, nikshay poshan yojana है जिसका जिक्र मैंने कर दिया है, जो कि वित्तीय सहायता देती है पांच सौ रुपए। टीबी हारेगा देश जीतेगा अभियान, आपने कई बार न्यूज में देखा भी होगा, टीबी हारेगा देश जीतेगा अभियान। तो इस तरीके के अभियान भारत में भी चलाए गए हैं ताकि 2025 तक हम टीबी को खत्म करने के उद्देश्य को पूरा कर सके। बात समझ में आई? अब यदि हम आगे की राह देखें तो भाई हमें पता है भारत ने 2025 तक टीबी को समाप्त करने का लक्ष्य रखा है। विशेषज्ञों का मानना है कि इस लक्ष्य तक पहुंचने के लिए देश को चिकित्सा पहलुओं के अलावा, यानी चिकित्सा पे तो ध्यान देना ही पड़ेगा हमें भाई, बेहतर चिकित्सा सुविधाएं हो, प्रत्येक व्यक्ति की पहुंच में हो, बेहतर मेडिकेशन हो, फ्री मेडिकेशन हो, ताकि प्रत्येक व्यक्ति दवाओं को प्राप्त कर सके। हमें चिकित्सा पहलुओं पे तो ध्यान देना ही है, लेकिन इन चिकित्सा पहलुओं के अलावा हमें अन्य पहलुओं पर भी विचार करना होगा। सरकार को इस बात का जायजा लेने की जरूरत है कि बाधाएं कहां पर हैं। एक विफल प्रणाली में अधिक धन लगाने का कोई अर्थ नहीं है। मान लो डेटा बढ़ता जा रहा है, जैसे हमने देखा 2020 में 16 मिलियन थे, 21 में हो गए 19 मिलियन और अभी वर्तमान में लगभग 2.5 मिलियन है, और हम अलग-अलग योजनाएं चला रहे हैं, बड़े स्तर पे फंड दे रहे हैं। तो ये बोल रहा है कि भाई एक ऐसी विफल प्रणाली में और पैसा लगाने की जरूरत नहीं है, बल्कि हमें ये देखना है कि आखिर ये विफलता हो क्यों रही है, है ना, ये असफलता क्यों मिल रही है सरकार को। उन क्षेत्रों को ढूंढना है और उन क्षेत्रों पे फोकस करना है। यदि टीबी से लड़ने वाले लोग खाली पेट रह रहे हैं तो नैदानिक उपचार में कोई भी निवेश अप्रासंगिक है। हमें यह भी देखना पड़ेगा ना कि एक टीबी का व्यक्ति दवाइयां भी खा रहा है, इलाज भी करवा रहा है, लेकिन उसको बेहतर पोषण नहीं मिल रहा, तो उसका टीबी कभी ठीक ही नहीं होगा। और साथ में जब उसको पोषण नहीं मिल रहा तो उसके परिवार को भी पोषण नहीं मिल रहा होगा, क्योंकि भाई वो गरीब है तभी तो उसको पोषण नहीं मिल रहा। तो परिवार को भी यदि पोषण नहीं मिल रहा होगा तो ये एक व्यक्ति परिवार में भी टीबी फैलाएगा। तो इस तरीके से एक कुचक्र बनता जाता है टीबी का। तो ये भी ध्यान रखना है कि केवल नैदानिक उपायों से ही टीबी का समाधान नहीं निकाला जा सकता, हमें पोषण पे भी ध्यान केंद्रित करना होगा। यह सबसे गरीब आबादी को प्रभावित करता है। भाई सबसे जो गरीब आबादी है ना उसको ये बीमारी प्रभावित करती है, क्योंकि इसका एक बहुत बड़ा रीजन होता है कुपोषण या धूम्रपान, है ना। तो जो गरीब आबादी है ना वो ज्यादा सुभेद्य रहती है टीबी के प्रति, तथा लगभग हर परिवार चिकित्सा लागत और मजदूरी ना मिल पाने के कारण वित्तीय वित्तीय संकट भी है उनके ऊपर। भाई एक तो टीबी, ऊपर से पोषण नहीं है, ऊपर से वित्तीय संकट है, तो इन तीनों मुद्दों पे काम करना पड़ेगा, यानी नैदानिक भी, पोषण भी और वित्तीय प्रोत्साहन भी, तब जाके हम टीबी का निदान निकाल सकते हैं, है ना। तो वही बात बोल रहा है। अब टीबी को रोकने के लिए एक व्यापक दृष्टिकोण की जरूरत होगी। रोगी के निकट संपर्क में रहने वालों के लिए भी भोजन सहायता को शामिल करने हेतु योजनाएं होनी चाहिए। यानी कि यदि हम पोषण सहायता दे रहे हैं ना, तो केवल टीबी के मरीज को ही पोषण सहायता ना दें, बल्कि इस मरीज का जो परिवार है जो कि ऑलरेडी सुभेद्य है, किसके लिए, टीबी के लिए, क्योंकि इसके पास भी पोषण नहीं है। योजना इस तरीके की होनी चाहिए कि हम परिवार को भी पोषण उपलब्ध कराएं ताकि ये बीमारी फैले ना, चक्र ना चले इसका, क्योंकि वो भी बीमारी के उच्च जोखिम में होते हैं। ऐसे में इस बीमारी, मतलब ये हम सजेशन दे सकते हैं कि इस बीमारी के उपचार के लिए ये भी जरूरी है कि ऐसे व्यक्ति के साथ साथ परिवार को भी हम पोषण सहायताएं कम से कम दें। टीबी आप लोगों के लिए हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है। एक बार बस ये देख लेना साइंस वाला जो है कि टीबी क्या होता है, कौन से बैक्टीरिया से फैलता है, है ना, तो वो सारी चीज़ें एक बार देख लेना, कितने प्रकार का होता है, आ, काम आएगा आप लोगों को। तो होप आप लोगों को Nikshay क्या है, Nikshay पोर्टल क्या है, Nikshay मित्र क्या है, कौन कौन इसमें शामिल हो सकता है, कैसे ख़त्म किया जाएगा, कौन कौन से तरीके होंगे, कब तक ख़त्म करना है, nikshay poshan yojana क्या है, इस योजना की कमियां क्या हैं, मतलब इसके सामने चुनौतियां क्या हैं, और टीबी की स्थिति क्या है। और फाइनली हमने देखा वैश्विक प्रयास हो रहे हैं, भारत के स्तर पे बड़े प्रयास हो रहे हैं और आगे की राह क्या है। होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस तरीके के मुद्दों को जानने के लिए मुझसे जुड़िए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.